नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 16 सितंबर 2022। देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं Explained page से। फर्स्ट जो पॉइंट है, फर्स्ट आर्टिकल है, वो रिलेटेड है कि इंडियन मार्केट जो है वो रेजिलियंस शो कर रहा है, जबकि ग्लोबली दूसरे मार्केट्स की अगर बात करें तो वहाँ पर डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। सवाल ये है कि इंडियन मार्केट को ये जो रेजिलियंस है, रेजिलियंस का मतलब होता है शॉक लगने के बावजूद भी आप उठ खड़े हो जाते हो, ठीक है। तो आपकी जो स्ट्रेंथ है ना, इनर कोर स्ट्रेंथ, वो शो होती है रेजिलियंस में। अब सवाल ये है कि इनर, ये जो इंडियन मार्केट को रेजिलियंस मिल रही है, इसके पीछे क्या कारण है? तो यहाँ पर राइटर जो हैं वो तीन मेन पॉइंट्स बताना चाह रहे हैं। फर्स्ट पॉइंट तो ये कि यूएसए में इन्फ्लेशन चल रही है, हमें पता है, बट वो यूएसए में जो इन्फ्लेशन है ना, वहाँ पर इन्फ्लेशन का एक अलग पॉइंट है, वो कारण इंडिया में एज it is replicate नहीं हो रहा। और वो कारण क्या है? हायर सर्विस कॉस्ट। वहाँ पर सर्विस सेक्टर बहुत ज़्यादा चल रहा है, हमारे यहाँ पर भी चलता है, पर सर्विस सेक्टर की जो वैल्यू है, वैल्यू के हिसाब से जो वॉल्यूम देखी जाए, वैल्यू के हिसाब से जो टोटल स्ट्रेंथ देखी जाए, वो हमारे से बहुत ज़्यादा है। वहाँ पर बहुत ज़्यादा कॉस्टिंग आ रही है। कहने का मतलब अगर हॉस्पिटल जाना पड़ रहा है किसी को ट्रीटमेंट के लिए, इंश्योरेंस अगर उसको करवाना है, तो बहुत पैसे खर्च हो रहे हैं पहले के कंपैरिजन में, तो वो लोड आ रहा है ज़्यादातर उन लोगों पर। हमारे यहाँ पर इन्फ्लेशन को है क्या है वो आपको पता है, सप्लाई साइड का इशू है, ठीक है। तो सप्लाई साइड तो ठीक होते हैं गुड्स की तरफ से है, कमोडिटी की तरफ से। अब कमोडिटी में तो सप्लाई साइड जैसे नॉर्मल होगी, इन्फ्लेशन कंट्रोल में आ जाएगी, पर सर्विस में जो इन्फ्लेशन हो चुकी है, मतलब जो उनको सर्विसेज लेनी होती है, चाहे फिर वो किसी भी तरीके के लिए, एजुकेशन ले, हॉस्पिटल ले, हेल्थ ले, कुछ भी ले, हर एक चीज़ में उनको ज़्यादा पैसा देना पड़ रहा है। वो चीज़ वहाँ पर चल रही है, इंडिया पर उसका कोई असर है नहीं। तो एक तो ये पॉइंट आ रहा है। इसके अलावा आज बहुत हम न्यूज़ देखते हैं कि US, यूरोप, चाइना, इनकी इकोनॉमीज जो हैं वो इंडियन इकोनॉमी से बहुत ही बुरा परफॉर्म कर रही है अगर कंपैरिजन किया जाए तो, ठीक है। साथ में अगर देखा जाए तो कमोडिटी की प्राइस है वो मोर और लेस इंडिया में अभी अंडर कंट्रोल आने के चांसेस दिखाई दे रहे हैं। जैसे अगर हम बात करें क्रूड ऑयल की बात अगर करें तो क्रूड ऑयल पिछले हफ्तों, पिछले दो तीन हफ्तों में बहुत कम हुआ है। अभी पर बैरल 92 डॉलर्स के लगभग लग रहा है, क्योंकि जो 113 114 डॉलर्स तक पहुंच गया था वो कम हुआ है। तो ये एक तो पॉइंट क्या आ रहा है कि जो शॉक है, जो इन्फ्लेशन है, वो वहाँ पर ज़्यादा है, और इन्फ्लेशन का कारण जो है वो इंडिया में as it is copy paste नहीं हो रहा है, है ना। तो एक तो ये कारण बताया जा रहा है कि इंडियन इकोनॉमी क्यों रेजिलिएंट है या इंडियन मार्केट क्यों रेजिलिएंट है।
दूसरा कारण जो बताया जा रहा है वो ये कि अब जो पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स हैं वो इंडियन मार्केट में इन्वेस्ट करने लग गए हैं। जैसा कि हमने प्रीवियस ट्रेंड्स देखे थे कि अक्टूबर 2021 से लेकर के जुलाई 2022 के बीच में बहुत सारे पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स ने इंडियन इक्विटीज से पैसा निकाल करके और पैसा ले गए थे वो अमेरिका की तरफ। ठीक है, अब क्या हो रहा है कि इंडियन इकोनॉमी में लोगों को कॉन्फिडेंस दिख रहा है तो पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स दोबारा आ रहे हैं इंडिया में। ठीक है, इससे क्या हो रहा है कि इंडिया में जो डॉलर है वो इनफ्लो हो रहा है। अब डॉलर इनफ्लो होगा तो इससे क्या होगा कि ऑटोमेटिकली डॉलर की क्वांटिटी हमारे मार्केट में बढ़ेगी, तो रुपी इससे अप्रिशिएट हो जाता है। ठीक है, तो ऐसे में एफपीआई का जो फेवरेबल ट्रेंड देखने को मिल रहा है वो हमें बेनिफिट दे रहा है। दूसरा फैक्टर हो गया। तीसरा फैक्टर क्या रहा है, और एफपीआई क्या होता है, जब कभी भी फॉरेन इन्वेस्टर्स 10% से कम हिस्से में किसी भी इंडियन कंपनी में इन्वेस्ट करते हैं तो उनको फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर बोल देते हैं, जनरल टर्म्स में देखें। या फिर ये कह दो कि वो लोग जो भाले से बाटियां सेकते हैं बाहर बैठ करके इंडियन कंपनीज की बाटियां, और उनमें पैसा लगाया, कंपनी उठ रही है तो पैसा लगा दिया, और कंपनी डूबने वाली होती है, इकोनॉमी डूबने वाली होती है, डाउन जाती है तो पैसा निकाल लिया, उसमें माथा पच्ची नहीं रहती, उनमें सीधा पार्टिसिपेशन नहीं होता। Foreign portfolio investors indirect participation करते हैं। ठीक है, तो ये पॉइंट हो जाना चाहिए। फिर आता है थर्ड फैक्टर। देखो, अगर हम हमारी बात करें तो ज़्यादातर कंट्रीज़ में एक स्ट्रक्चरल इशू आ रहा है, बहुत सारा प्रॉब्लम आ रहा है कोविड आउटब्रेक के बाद में सप्लाई चेन में। जबकि इंडिया की अगर बात करें तो इंडिया ने अपने आप को बहुत जल्दी इस चीज़ के लिए तैयार कर दिया। जैसे कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम दे रखी है, इंसेंटिव्स दे रखे हैं मैन्युफैक्चरर को कि आओ हमारे यहाँ पर आप प्लांट लगाओ, कॉर्पोरेट टैक्स को रिड्यूस कर दिया, तो ऐसे और लेबर लॉज को भी हमने कोडिफाई करके 4 लेबर कोड तैयार कर दिए। अब उनमें वेस्ट बंगाल, राजस्थान, तमिलनाडु समथिंग कुछ स्टेट्स हैं, वो फाइनलाइज कर देंगे रूल्स को। तो ऐसे में लगभग लगभग जितने भी बड़े स्टेट्स हैं उन्होंने लेबर कोड्स, लेबर लॉज को भी बहुत हद तक कंसोलिडेट कर दिया है। तो ऐसे में वो हर्डल जो है जो पहले हुआ करती थी एंट्री में, ऑपरेशन में और एग्जिट में, वो चीज़ें थोड़ी स्मूथ हो रही है इंडिया में। इसका मतलब स्ट्रक्चरली हम बहुत हद तक अपने आप को स्मूथ अप कर चुके हैं, उसका बेनिफिट हमें मिल रहा है। तो ये 3 पॉइंट्स हैं जिसकी वजह से इंडियन मार्केट रेजिलिएंट है। अब अगला सवाल आता है कि ग्लोबल जो इकोनॉमीज हैं वो इतना क्राइसिस में है, इंडिया परफॉर्म कैसे कर रहा है? अच्छा, ठीक है, तो इसका 3 कारण तो हमने ऑलरेडी देख लिया। एक इन्फ्लेशन की हम बात करें तो इन्फ्लेशन इतनी ज़्यादा नहीं है। देखो हमारे यहाँ पर ऑलरेडी आरबीआई को जो बैंड दिया हुआ है फोर प्लस माइनस टू परसेंट वाला, वो हमें मैक्सिमम रेंज कितनी देता है, 6%, और इन्फ्लेशन अगस्त मंथ में कितनी आई है, 7% के लगभग, तो 1% ज़्यादा आई है जो भी टॉलरेबल बैंड है उससे। जबकि वेस्टर्न कंट्रीज फॉर एग्जांपल हम यूएसए की बात करें, वहाँ पर नॉर्मल टाइम्स में 2% के लगभग इन्फ्लेशन चलती है, और अभी रिसेंटली डेटा, कल का डेटा हमने देखा था ना, 8.35 या 8.32% के लगभग वहाँ पर इन्फ्लेशन चल रही है। तो आप खुद देख लो 4 गुना इन्फ्लेशन है वहाँ पर।
ठीक है, तो ये जो परिस्थितियां है ना, ये मुश्किलें कर देती है। दूसरी चीज़, हमारे यहाँ पर जब फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स ने पैसा निकाल लिया था ना, तो हमारे जो लोकल इन्वेस्टर्स हैं ना, डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स, उन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया मार्केट में। इसकी वजह से भी हमारा मार्केट जो है वो क्राइसिस में नहीं गया। और आज आप देखो सेंसेक्स, वर्ल्ड के जितने भी टॉप जो ये सेंसिटिव इंडेक्सेस हैं, जिनमें जो इंडेक्सेस हैं जिनमें शेयर मार्केट का ये हम देखते हैं, तो आप देखो उसमें सबसे अच्छा परफॉर्म कर रहा है सेंसेक्स 13% की ग्रोथ रेट के साथ में। ठीक है, उसके बाद में दूसरे नंबर पे आ रहा है बोवेस्पा, ये ब्राज़ील का है जिसकी रेट है ग्रोथ की 12.2%, जबकि ग्रोथ का मतलब इंक्रीमेंट। बाकी अगर देखो शंघाई कंपोजिट चाइना का, हैंगसेंग हांगकांग का, ये माइनस में चल रहे हैं, minus five point nine, minus thirteen point four. कुल मिलाकर के अगर देखा जाए तो इंडियन मार्केट बड़ा अट्रैक्टिव फील हो रहा है, इन्वेस्टमेंट भी आ रहा है और मार्केट की परफॉर्मेंस भी देखने को मिल रही है। ठीक है, और बाकी आपको पता ही है क्रूड ऑयल के प्राइसेस जो है वो प्रीवियसली राइज हुई थी, तो वो चैलेंज थी, और अभी भी यही चैलेंज बना हुआ है कि अगर क्रूड ऑयल की प्राइसेस राइज होती हैं तो हमें अभी चैलेंजेस अभी और देखने को मिल सकते हैं। पर देखा जाए तो लॉन्ग टर्म 5-7 साल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए ना, तो इंडिया में economically, politically, security point of view से जो है वो एक कॉन्फिडेंस बूस्ट का काम हुआ है। और ये चाइना के साथ में जिस तरीके से हमारा जो एक डिसएंगेजमेंट हुआ है ना, वो एक सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से सेफ प्लेस इंश्योर करता है इंडिया को कि इन्वेस्ट करने में कोई रिस्क नहीं है। तो ये सारी चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। गवर्नमेंट अगर सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेबल है उसका भी बेनिफिट बहुत मिलता है। ठीक है कि सरकार जल्दी से नहीं बदलने वाली है तो चलो ठीक है यहाँ पर इन्वेस्ट करो इस गवर्नमेंट की पॉलिसी के हिसाब से। नहीं तो क्या होता है डेमोक्रेसी में सबसे बड़ी प्रॉब्लम कि एक गवर्नमेंट कोई पॉलिसी बनाती है, उस पॉलिसी के बेसिस पे इन्वेस्टमेंट किसी ने कर दिया तो पता पड़ा कि सरकार बदलते हैं उस पॉलिसी भी बदल गई, तो लोग फिर मजबूरन डर के मारे या फिर पॉलिसी चेंज होने की वजह से वो अपना पैसा निकाल के ले जाते हैं। तो वो चीज़ें यहाँ पर नहीं है क्योंकि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी दिख रही है। तो आने वाले 7-8 साल तक जो है इंडिया एक अच्छा मार्केट है अगर ग्लोबली हम देखें तो। ये पॉइंट थे सारे हमारे लिए। आगे चलते हैं। अच्छा, एक कमेंट था, उस कमेंट में ये पूछा था कि सर एक्सपोर्ट से क्या बेनिफिट है या फिर रुपी एप्रिसिएशन से। देखो, अगर हमारे यहाँ पर इन्वेस्टमेंट आता है ना तो डॉलर्स के फॉर्म में आएगा। डॉलर्स के फॉर्म में अगर इन्वेस्टमेंट आ गया तो इसका मतलब हमारे मार्केट में डॉलर की लिक्विडिटी राइज होगी कि नहीं। डॉलर की लिक्विडिटी राइज होगी तो रुपी ऑटोमेटिकली अप्रिशिएट कर जाएगा, रुपी थोड़ा स्ट्रॉन्ग परफॉर्म करेगा, पहली चीज़ तो अगर इन्वेस्टमेंट आता है तो। दूसरी चीज़, जब डॉलर स्ट्रॉन्ग होता है ना तो उसकी वजह से हमें इंपोर्ट जो हम कर रहे हैं उसके लिए थोड़ी कम भार को झेलना पड़ता है, जबकि एक्सपोर्ट हमारा थोड़ा सा डेंट में जाता है।
रुपी अप्रिशिएट होना एक्सपोर्ट के लिए ठीक बात नहीं है, ये ध्यान रखना आप, ठीक है। अगर हमारी करेंसी अप्रिशिएट हो रही है, मतलब स्ट्रांग बन रही है ना, तो हमारी, हमारा एक्सपोर्ट जो है वो राइज नहीं होगा। कारण क्या होगा? क्योंकि वही बात मैंने आपको पहले बताई थी कि एक डॉलर बराबर सेवेंटी फाइव रुपीज़ है। फॉर एग्जाम्पल आप मानो कि यहाँ पर एक कैंडी एक रुपए की मिलती है, तो ऐसे में आप एक्सपोर्ट कितना कर दोगे एक डॉलर में? सेवेंटी फाइव कैंडीज़ का। अब वहीं पे रुपी को डेप्रिशिएट कर दो आप, तो एक डॉलर बराबर एटी रुपीज़ कर दो। अब क्या होगा, हमारे देश में तो वो कैंडी एक रुपए की बिकेगी, बट इंटरनेशनल मार्केट में वो एक डॉलर में आप कितनी कैंडीज एक्सपोर्ट करोगे? एट्टी। तो इसका मतलब क्या हो गया कि हमारी जो कमोडिटी है वो सस्ती बिकेगी, इसका मतलब हमारा एक्सपोर्ट राइज होगा। तो जब करेंसी डेप्रिशिएट होती है ना तो एक्सपोर्ट बढ़ता है, और करेंसी जब अप्रिशिएट होती है इसका मतलब हमें इंपोर्ट के बिल को कम पे करना पड़ता है, ठीक है। पे तो हमें डॉलर्स में करना पड़ेगा पर लोड कम आता है उसका, फिर समझ गए। लोड का मतलब हो गया एक्सचेंज रेट की अगर हम बात करें। अच्छा, दूसरी चीज अगर बात करें, एप्रिसिएशन और डेप्रिसिएशन ये केवल मार्केट पे डिपेंडेंट भी नहीं रहती है। चाइना जैसे कंट्रीज पे ये बार बार ब्लेम लगते रहते हैं कि चाइना का जो सेंट्रल गवर्नमेंट है ना, वो चाइना की करेंसी रेनमिनबी को जो है वो खुद से डिवैल्यूएट करके रखता है, इससे कि चाइना एक्सपोर्ट कर सके ज़्यादा से ज़्यादा। क्यों? जितनी करेंसी डिवैल्यूएटेड होगी उतनी ही ज़्यादा कमोडिटी एक्सपोर्ट होगी, उतना ही कॉम्पिटिटिव उनके प्रोडक्ट मार्केट में बिकेंगे। इस तरीके से अपने एक्सपोर्ट को राइज करने के लिए चाइना जैसे, वियतनाम जैसे कंट्रीज डिवैल्यूएट करके रखते हैं करेंसी को। तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए, हमें देखो हमारे मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम को और अच्छे से स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत है। तब क्या होगा, तब हमारा रुपी जब डिक्लाइन भी करेगा ना, डेप्रिशिएट भी करेगा, तो उसका हमें बेनिफिट मिलेगा क्योंकि हमारा एक्सपोर्ट राइज होगा। तो इस तरीके से ये मैकेनिज्म काम करता है। नेक्स्ट है United States Pakistan F sixteen package. देखो अभी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के द्वारा पाकिस्तान के जो फाइटर जेट्स हैं एफ सिक्सटीन, उनकी रिपेयर के लिए चार सौ पचास मिलियन डॉलर का एक पैकेज रिलीज किया है। अब आप देखो इसका जो है वो हमारे लिए भी देखो सिक्योरिटी कंसर्न बन जाता है, क्योंकि पाकिस्तान जब कभी भी मान लो हमारे साथ टेंशन्स क्रिएट होती है, जैसे रिसेंट अगर हम देखें तो जब अभी आपको पता है कि उस टाइम पे अभिनंदन का जो इशू हुआ था, हमारे जो आप देख सकते हैं एयरफोर्स के जो जवान थे, आई मीन है इंडियन एयरफोर्स के पायलट अभिनंदन वर्धमान, ठीक है, जब उनका क्लैश हुआ था, एयर स्ट्राइक जब की थी बालाकोट में, उस टाइम की बात है, तो उस टाइम पर पाकिस्तान एयरफोर्स के द्वारा एफ सिक्सटीन का ही यूज़ किया गया था। तो इंडिया ने अपनी तरफ से देखो एक डिसकंटेंट शो किया है कि जी एफ सिक्सटीन को रिपेयर करने का पैकेज आपने जो दिया है वो हमारे लिए कहीं ना कहीं खतरे वाली चीज़ साबित हो सकती है।
अब देखो जब यूएसए की इंडिया की बात करें तो हमारे टू प्लस टू एंगेजमेंट भी है यूएसए के साथ में, जिसमें हमारे फॉरेन अफेयर मिनिस्टर और डिफेंस मिनिस्टर पार्टिसिपेट करते हैं। इसके अलावा क्वाड डायलॉग में भी हम पार्टिसिपेट करते हैं। तो यहाँ पर भी जब उनके लीडर्स आए तो उनके सामने गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से मैसेज डिलीवर किया गया था, ठीक है। और इसके अलावा देखा जाए तो अभी लेटर भी लिखा गया है हमारी जो डिफेंस मिनिस्ट्री है उसके द्वारा, अगर हम बात करें यूएसए के डिफेंस डिपार्टमेंट को, कि भाई बात ऐसी है कि आप इस तरीके से पाकिस्तान को कैसे सपोर्ट दे सकते हो, ठीक है। अब वहाँ से डिपार्टमेंट जो है, department of defence of US, वहाँ से क्या कहा गया है कि इंडिया जब स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी रखता है, फॉर एग्जाम्पल एक तरफ तो क्वाड में पार्टिसिपेट करता है, दूसरी तरफ संघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन में बातचीत करता है जहां पर चाइना और रशिया है, जबकि क्वाड में और रशिया और चाइना के बीच के में छत्तीस का आंकड़ा चल रहा है। तो ऐसे में जब इंडिया दोनों तरफ एंगेज कर सकता है, इंडिया जब जीरो सम गेम से दूर होना चाहता है, तो US क्यों नहीं हो सकता? ये उनकी तरफ से एक मेन आर्ग्यूमेंट उछल रहा है या आ रहा है, ठीक है। और ये पॉइंट भी है भाई, सीधी सी बात है कि इंडिया अगर क्वाड में पार्टिसिपेट करे, इंडिया अगर एससीओ में पार्टिसिपेट करे, तो पाकिस्तान भी तो यूएसए का एक देखा जाए तो कोल्ड वॉर पीरियड से लेकर के अभी तक का अलाई रहा हुआ है। वो तो डोनाल्ड ट्रंप ने आकर के ये देखा कि भाई हमारे साथ में बहुत बड़ा गफला कर रहा है कौन, पाकिस्तान, हमसे पैसे भी मांग रहा है, हमसे झूठ भी बोल रहा है, और जिस काम को बोल करके पैसे लिए जा रहे हैं वो काम भी नहीं कर रहा। तब जा करके ये यूएसए की जो एड आती है ना, उस एड को बंद किया, पर अभी जो बाइडन ने उसका एक तरीके से रिवाइवल दे दिया। तो कुल मिलाकर के एक कहते हैं ना कि जो ओल्ड फ्रेंडशिप है उसका रिवाइवल देखने को मिल रहा है। इसके अलावा देखा जाए तो चाइना की जो प्रेजेंस है पाकिस्तान में उसको काउंटर करने की पूरी कोशिश कर रहा है यूएसए। और चाइना की प्रेजेंस को काउंटर करने के पीछे एक और पॉइंट है कि अफगानिस्तान में जो अभी तालिबान की गवर्नमेंट चल रही है, है ना, जिसको अभी तक खैर किसी भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन या किसी भी दूसरे कंट्री ने रिकॉग्नाइज नहीं किया है, पर तालिबान रिजीम तो चल ही रहा है। तो तालिबान पर भी पकड़ बनाए रखने के लिए पाकिस्तान को एक टूल की तरह यूज़ करना है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो फंडिंग है, ठीक है, चार सौ साठ, चार सौ पचास बिलियन मिलियन डॉलर्स की, ये इंपॉर्टेंट बन जाती है। और ये आपने पढ़ ही लिया होगा जो कंटेम्प्रेरी वर्ल्ड पॉलिटिक्स वाली बुक है क्लास ट्वेल्थ एनसीईआरटी में, जिसमें हम देखते हैं सीटो, सेंटो, ये जो ग्रुप्स थे, ये जो ऑर्गेनाइजेशंस थे, इनमें पाकिस्तान का रोल देखो आप कितना खुल के था, मुखर होकर के था। तो वो पॉइंट यहाँ पे निकल के आता है, ठीक है। अब सवाल, बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन ने ये क्यों कदम लिया है? अभी आपको पता है कि अलकायदा, अलकायदा के लीडर ओसामा बिन लादेन के बाद में अभी लीडरशिप किसके हाथ में थी? एमन अल जवाहिरी। तो उसको काबुल में जब स्ट्राइक किया गया, उससे मारा गया, तो उसमें अफगानिस्तान और पाकिस्तान दोनों की तरफ से हेल्प मिली। अब एलिगेशन लगता है कि आज ही पाकिस्तान ने कर दिया, आज ही उसने कर दिया, बट ड्रोन स्ट्राइक करके काम तो कर ही दिया ना। तो कुल मिलाकर के किसी भी तरीके से अफगानिस्तान को टेररिस्ट एक्टिविटीज़ की तरह एक्टिविटीज़ के लिए यूज़ नहीं होने देना, ये अमेरिका का मेन टारगेट है। और उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो पाकिस्तान आज भी एक रिलायबल पार्टनर के तौर पे इसलिए देखा जा रहा है क्योंकि पहले इमरान खान थे, इमरान खान ने तो मना कर दिया था, बोले यूएसए के बिल्कुल पपेट नहीं बनेंगे। तो इमरान खान ने तो रशिया, चाइना इनके साथ अपनी रिलेशनशिप और ज़्यादा स्ट्रेंथन करने की कोशिश की थी, पर सरकार चली नहीं। अब शहबाज शरीफ की सरकार जैसे ही आई, आते ही बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के साथ में टाइज इंप्रूव हो गए। इसके अलावा पाकिस्तान आर्मी अभी भी अमेरिका के साथ में अपने रिलेशन बिल्कुल वीक नहीं करना चाहती। जैसे कि आर्मी चीफ जो हैं जनरल कमर जावेद बाजवा या आईएसआई के जो हेड हैं लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम, ये लगातार यूएसए के इंटरलॉक्यूटर्स मतलब यूएसए के जो लीडर्स हैं, ऑफिशियल्स हैं, उनके साथ में लगातार कांटेक्ट में है। इसका मतलब केवल इमरान खान के हटते ही आप खुद देख सकते हो कि गवर्नमेंट चेंज होते ही यूएसए का जो यूएसए के टुवर्ड्स जो एटीट्यूड है पाकिस्तान में वो भी चेंज हो रहा है और इसी चीज़ को US ने रिकॉग्नाइज किया है, ठीक है ना। ये पॉइंट सारे आ जाते हैं। इसके अलावा एफ सिक्सटीन का रोल है। अच्छा, एक पॉइंट और बताया जा रहा है वो ये कि पाकिस्तान की एयरफोर्स के पास में आज की तारीख में अगर देखा जाए ना तो एफ सिक्सटीन की बजाय ज़्यादा J F seventeen fighter jets हैं नंबर के हिसाब से देखा जाए। एफ सिक्सटीन किसने दिए? यूएसए ने। जे एफ सेवनटीन किसने दिए? चाइना ने। तो यूएसए ये भी देख रहा है कि भाई चाइनीज़ फाइटर जेट ज़्यादा, और सीधी सी बात है ये जो वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं जैसे US हो गया या दूसरे जो भी कंट्रीज़ हैं ना, ये लड़ा करके आसपास के देशों को और अपना मिलिट्री मार्केट क्रिएट करते हैं, अपने मिलिट्री टूल, मिलिट्री इक्विपमेंट्स बेच बेच करके पैसा कमाते हैं। तो वो जो पॉइंट है ना वो कहीं ना कहीं यूएसए के मार्केट के हिसाब से अगर देखा जाए तो पॉइंट क्लियर होता है। यूएसए की जो कंपनी है वो लॉकहीड करके कंपनी है, लॉकहीड कंपनी है ना, उसके द्वारा ये डेवलप किया हुआ है एफ सिक्सटीन और वही ये मेंटेनेंस का ये काम करने वाली है। 2019 में इंडिया पाकिस्तान जो स्किरमिश हुआ था, स्किरमिश कौन सा, वो बालाकोट स्ट्राइक वाला, उसमें भी एफ सिक्सटीन यूज हुआ था। तो इसका मतलब पाकिस्तान अभी भी चाइना के बहुत सारे फाइटर जेट्स रख रहा है जे एफ सेवनटीन, पर अभी भी रिलायंस किस पे ज़्यादा आ रही है, एफ सिक्सटीन, जो कि यूएसए ओरिजिन पे है, ठीक है। ये चीज़ें बताई जा रही है यहाँ पे। नेक्स्ट है देखो, झारखंड जो है ना अपने लोकल रेजिडेंट्स को एक तरीके से रिकग्निशन देना चाहता है। झारखंड की गवर्नमेंट के द्वारा, झारखंड कैबिनेट के द्वारा अप्रूवल दिया जा चुका है कि 1932 के बेसिस पे ये देखा जाएगा कि कौन इंडिविजुअल झारखंड का लोकल है और कौन बाहर से आया हुआ है, 1932, ठीक है। अब आप देखो इस ड्राफ्ट का नाम क्या है, अभी तो कच्चा चिट्ठा तैयार हुआ है, राइट, जिसका नाम है local resident of Jharkhand bill. इसमें यह देखा जाएगा कि 1932 को कट ऑफ ईयर माना जा रहा है और इसमें यह देखा जाएगा कि जी वो बंदा अगर है लोकल झारखंड का इस क्राइटेरिया के बेसिस पे तो उनको फिर वो बेनिफिट मिलेंगे, चाहे ज़मीन के नाम पे, कल्चर के नाम पे, मतलब हर तरीके से जो भी गवर्नमेंट बेनिफिट देना चाहती है वो बेनिफिट दे पाएगी। तो इस तरीके का प्रपोजल तैयार किया गया है बेसिकली, ओके। और झारखंड कैबिनेट के अप्रूवल के बाद में जैसे ही ये बिल झारखंड की असेंबली पास, पास कर देती है इसको विधानसभा वहाँ की, तो इस बिल को एक्ट बनने के बाद में झारखंड गवर्नमेंट का ये सोचना है कि इस बिल, इस एक्ट को जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करके हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के नाइन्थ शेड्यूल में डलवा दिया जाए। अब आपको पता है कि नाइन्थ शेड्यूल के लिए क्या बोला जाता है, ये ऐसे शेड्यूल है जो कि जुडिशियल स्क्रूटनी से बची हुई है। मतलब इसमें जो भी लॉ डाल दिया जाता है, जो भी एक्ट डाल दिया जाता है, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट का हो या किसी भी स्टेट गवर्नमेंट का हो, अगर नाइन्थ शेड्यूल में उसको डाल दिया ना, इसका मतलब वो जुडिशियल स्क्रूटनी से बच जाएगा। पर सच बात तो हमें भी पता है, जो अभी ये देखे 2006 से बाद के जितने भी केसेस हैं उसमें सुप्रीम कोर्ट ने बार बार, सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर कहा था कि भाई बात ऐसी है, कॉन्स्टिट्यूशन का एक भी पार्ट जुडिशियल रिव्यू के बाहर नहीं है। इवन नाइन्थ शेड्यूल को भी सुप्रीम कोर्ट जो है वो बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन के बेसिस पे चेक करने के लिए जुडिशियल जुडिशियली स्क्रूटनाइज कर सकती है। ठीक है, तो अब पॉइंट यहाँ पर ही आ रहा है कि नाइन्थ शेड्यूल में फिर भी डलवाना चाहती है झारखंड की गवर्नमेंट, वो इसलिए कि चलो ज़्यादा भी नहीं है ना तो कम से कम एक इम्यूनिटी तो मिल जाएगी। ठीक है, जल्दी से रिव्यू करने का चांस नहीं होगा, रिव्यू तो हो सकता है पर वो रिव्यू करने में भी डिले हो सकता है। नाइन्थ शेड्यूल वही बात है, एक लेयर ऑफ प्रोटेक्शन हो गई कुल मिलाकर के। अब इस बिल में प्रोविजन जो किया जा रहा है वो क्या है, 1932 में सर्वे किया जा रहा है। सर्वे को मतलब खतियाँ बोला जा रहा है, ठीक है, खातियाँ या समथिंग कुछ, ठीक है। अब इसमें ये देखा ना खातियाँ, ठीक है, खाता ही से हो गया, खाता अकाउंट, उस हिसाब से देखने वाली बात यह है कि 1932 के टाइम से पहले कौन इंडिविजुअल झारखंड के थे और उन इंडिविजुअल्स के जो सक्सेसर्स अभी भी वहाँ पर रह रहे हैं उनका देखा जाएगा, उनकी ग्राम सभा में बेस क्या है, ठीक है, कल्चर क्या है, लोकल कस्टम ट्रेडिशन ये क्या है, इन चीज़ों को रिकॉग्नाइज करके फिर उनको टैग दे दिया जाएगा। किस चीज़ का, यहाँ पर दे-, देखो मूलवासी, मूलवासी का टैग मिल जाएगा। और मूलवासी का टैग मिलने के बाद में फिर उनको बेनिफिट दे दिए जाएंगे, गवर्नमेंट जो भी कुछ देना चाहती है, ठीक है ना, सर्टेन बेनिफिट्स दिए जाएंगे। फॉर एग्जांपल लैंड को दे करके, river water, river development, fishery, इनको लेकर के, कॉमर्शियल एंटरप्राइजेस को, कुल मिलाकर के लोकल्स को बेनिफिट पहुंचाने के लिए ये काम किए जा रहे हैं। अब देखो ये अभी तो ड्राफ्ट बिल है, इसको अप्रूवल दिया है वहाँ की कैबिनेट ने, अब असेंबली में इसमें वोटिंग होगी और फिर उसके बाद में क्या डिमांड किया जा रहा है, नाइन्थ शेड्यूल में उसको डाल दिया जाए। नाइन्थ शेड्यूल का केस मैंने आपको बता ही दिया, पर फिर भी देखा जाए तो थोड़ा सा कम चांस हो जाता है कि हाँ जी चांस इसको चैलेंज किया जाए, बट चैलेंज करना पॉसिबल है। नाइन्थ शेड्यूल के लिए बार बार बोला हुआ है और मैं बता देता हूँ आपको केस कौन सा है वो। ये देखो 2007 का, 11 जनवरी 2007 का लैंडमार्क रूलिंग है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का कि नाइन्थ शेड्यूल भी है ना वो भी जुडिशियल रिव्यू के लिए ओपन है। अगर देखा जाए तो अगर बेसिक स्ट्रक्चर का अगर वायलेशन होता है, जिसमें पर्टिकुलरली बात जो कही गई थी वो ये कि आर्टिकल 14, 19, 20, 21 इनका अगर कहीं पे भी वायलेशन होता है तो उस केस में जुडिशियल रिव्यू आराम से किया जाएगा किसी भी प्रोविजन को लेकर के। तो वही पॉइंट यहाँ पर आ रहा है कि नाइन्थ नाइन्थ शेड्यूल में डाल तो दिया आपने, चलो कोई बात नहीं, पर अब पॉइंट यहाँ पर यह निकल के आता है कि इसको चैलेंज अगर जुडिशरी में कर दिया जाएगा तो उसके बाद डाल दिया, डालने के बाद में चैलेंज कर दिया जाएगा तो जुडिशरी डेफिनेटली इसको रिव्यू कर सकती है, ठीक है। तो इस चीज़ को थोड़ा अगर क्लियरली समझे तो सिंपल सा ये है कि 1981 का एक केस है वमन राव केस, ठीक है, Vaman Rao versus other and others versus Union of India case, Vaman Rao, ठीक है। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा था कि कोई भी कोई भी प्रोविजन, कोई भी लॉ अगर नाइन्थ शेड्यूल में डाला गया है, और वो भी कब, 24 अप्रैल 1973, इसका मतलब केशवानंद भारती जजमेंट जिसमें बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन आया था, उस डॉक्ट्रिन को आने के बाद में जो भी लॉ आपने ninth schedule of Indian constitution में डाल दिया उन सभी का जुडिशियल रिव्यू हो सकता है विदाउट एनी डाउट, ठीक है। और इसी चीज़ को फिर बाद में रीट्रेट भी किया गया था I R Coelho case में, ठीक है। I R Coelho case में भी यही चीज़ बात बोली गई थी कि जी कोई भी अगर प्रोविज़न आप जुडिशियल रिव्यू नाइन्थ शेड्यूल में डाल दोगे तो भाई उसका जुडिशियल रिव्यू हो सकता है अगर वो बेसिक स्ट्रक्चर का वायलेशन करता है, मेनली फंडामेंटल राइट्स और बेसिक स्ट्रक्चर की अगर बात करें। अब ये डॉक्ट्रिन अपने आप में बहुत ज़्यादा वाइड है, आपको पता है, और time to time Supreme Court खुद डिफाइन करता रहता है कि हाँ जी बेसिक स्ट्रक्चर है क्या। शुरुआत हुई थी चौबीस twenty fourth of April nineteen seventy third से, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है समझ गए होंगे, नाइन्थ शेड्यूल और ये जो बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन है इसके बारे में एक बार जरूर पढ़ लेना आप, ठीक है। नेक्स्ट है, देखो जम्मू कश्मीर में हाइब्रिड मिलिटेंट्स हैं वो उनको अरेस्ट किया गया है, कुछ आर्म्स भी मिली हैं। अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है हाइब्रिड मिलिटेंट कौन होते हैं। देखो हाइब्रिड मिलिटेंट वो होते हैं वो लोग जो कहीं ना कहीं मिलिटेंसी का काम करते हैं, टेररिस्ट एक्टिविटीज़ को कंडक्ट करवाते हैं, पर वो नॉर्मल टाइम्स में अगर देखोगे तो वो कोई ना कोई जॉब कर रहे हैं या कोई बिजनेस कर रहे हैं जिससे कि उन पर कोई शक ना करे। मतलब मार्केट में बैठते हैं आराम से, लोगों से मिलते जुलते हैं, पर अंडरग्राउंड वो जो है वो मिलिटेंट एक्टिविटीज़ को कंडक्ट करते हैं। और साथ में उनके बारे में पुलिस के पास में भी कोई रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है कि हाँ जी ये लोग जो है वो खतरा है वहाँ यूटी की या कंट्री की सिक्योरिटी को। नेक्स्ट है कर्नाटका स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल ने एक बिल पास किया है जो कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली, मतलब देखो बाई कैमरल सिस्टम है कर्नाटका में, ठीक है ना, वहाँ पे विधानसभा और विधान परिषद दोनों है। तो विधानसभा ने तो एंटी कन्वर्जन बिल है वो पारित कर दिया था 2021 में ही, ठीक है। विधान परिषद में इसको इंट्रोड्यूस किया नहीं गया था। विधान परिषद मतलब स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल जो कि अपर हाउस होता है।
ठीक है। तो वहाँ पर अब जो है क्लियर कट मेजोरिटी आ गई बीजेपी के पास में, तो इसलिए बिल इंट्रोड्यूस कर दिया। अब एंटी कन्वर्जन बिल जो है वो किससे रिलेटेड है कि किसी भी इंडिविजुअल को फोर्सफुली उसके धर्म परिवर्तन के लिए आ, मतलब धर्म परिवर्तन नहीं कराया जाएगा, ठीक है। तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से देखें तो आर्टिकल 25 ये कहता है कि बिना किसी को प्रेशराइज किए अगर कोई खुशी खुशी अगर अपने रिलीजन को चेंज करना चाहे तो वो कर सकता है, पर किसी पे दबाव बना करके आप नहीं कर सकते। तो वो चीज़ जो है उसी को ध्यान रखते हुए कहा है कि भाई रिलीजन जो है वो चेंज करना किसी पे भी एक तरीके से फोर्सफुल कन्वर्जन नहीं होना चाहिए, उसको रोकने के लिए ये बिल लाया गया है, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पर ये बताई जा रही है कि कुछ दलित कम्युनिटी के इंडिविजुअल्स ऐसे हैं जिन्होंने अपना धर्म परिवर्तित कर लिया, ठीक है। अब धर्म परिवर्तित कर लिया उसके बावजूद भी वो दलित कम्युनिटी का अपने आप को दिखा करके और फिर बाद में गवर्नमेंट के द्वारा जो बेनिफिट्स दिए जाते हैं उन बेनिफिट्स को भी उठाना चाहते हैं वो। तो उस पॉइंट पे यहाँ पर गवर्नमेंट का ये कहना है कि जिन लोगों ने कन्वर्जन कर लिया, ठीक है, और वो दलित कम्युनिटी में भी अपने आप को कैटेगराइज करके बेनिफिट्स लेना चाहते हैं, उनको भी हमें रोकना है। या तो कन्वर्जन करो मत, कर रहे हो तो फिर उसके बाद में आपको जो बेनिफिट पहले वाले धर्म के बेसिस पे मिल रहे हैं वो नहीं मिलेंगे। ये चीज़ है, ये बात बोली जा रही है। इसके अलावा आर्टिकल 25 साफ साफ कहता ही है जो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। राइट टू रिलीजन को भी आप रिवाइज कर लो आज, चलो इस इस बात को लेके। और कमेंट बॉक्स में ये भी बता दो कि हमारे कंट्री में कौन कौन से स्टेट्स हैं जहाँ पर बाई कैमरल सिस्टम चल रहा है। वर्ल्ड पेज पे अगर देखें तो देखो रशिया ने अपनी तरफ से सीधा क्लियर बोल दिया है कि US अगर यूक्रेन को, जैसे बातचीत बहुत चल रही है, कयास बहुत चल रहे हैं कि अगर US यूक्रेन को G M R G M L R S rockets और हिमार्स लॉन्चर्स अगर दे देता है तो बोलो ठीक बात नहीं होगी बिल्कुल भी, क्योंकि ये जो है बहुत ही मतलब 80 से 100 किलोमीटर डिस्टेंस तक जा कर के भी हिट करने वाले ये इंस्ट्रूमेंट्स हैं, ठीक है। इनको लेकर के रशिया ने बात बोल दी। वैसे तो अंडरग्राउंड ये बातें आ रही है कि इनका यूज़ किया जा रहा है यूक्रेन में, पर अभी तक क्लियर नहीं है, एलिगेशन ही लग रहे हैं, ओपन अप नहीं है ये बात। तो इस तरीके से श्रीलंका ने इंडियन ओशियन के लिए क्या बोल दिया कि जी हमें जो है वो बलि का बकरा बनाया जा रहा है और श्रीलंका जो है वो किसी भी तरीके से इंडियन ओशियन में अगर लड़ाई होती है किसी भी ग्रुप में जिसमें इंडिया चाइना मेन है, तो बोला इनके बीच में जो टर्फ वॉर तैयार हो रहा है उसमें हम बिल्कुल भी पार्टिसिपेट नहीं करेंगे किसी भी ग्रुप में, क्योंकि ये चीज़ हमने एक्सपीरियंस कर ली जब अभी चाइना का जो स्पाई शिप आया था उसको लेकर के इंडिया ने जो दबाव बनाया और चाइना ने फिर जो ब्लैकमेलिंग की थी उसको लेकर के। फिर आपको क्या करना है, एफएसडीसी के बारे में पढ़ लेना है UPSC पॉइंट ऑफ व्यू से, financial stability and development council, जिसको चेयर किया जाता है किसके द्वारा, फाइनेंस मिनिस्टर। अभी फाइनेंस मिनिस्टर आपको पता है निर्मला सीतारमन जी है। इसके अलावा देखो अभी कल परसों एक न्यूज़ आई थी, ठीक है, जिसमें ये देखा गया था कि सिकंदराबाद में आग लगती है, तेलंगाना के सिकंदराबाद में एक शोरूम में आग लगती है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के, और उसके ऊपर होटल था उस, उस होटल में रहने वाले कुछ वो गेस्ट आए हुए थे, तो उनमें से आठ जनों की डेथ हो गई थी, ठीक है। तो उसमें ये इशू आ रहा है कि आग लगी तो लगी कैसे, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स थे और आपको पता ही है कि हमने कई इंसिडेंट्स ऐसे देख लिया, आपने भी सुने होंगे, देख लिए होंगे वीडियोस कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की बैटरी है वो बर्स्ट कर रही है, फट रही है गर्मी की वजह से। तो उस चीज़ को लेकर के, बैटरी सेफ्टी नॉर्म्स को लेकर के एक पैनल कॉन्स्टिट्यूट किया गया। पैनल का नाम तो यहाँ पर क्लियर आया नहीं है, ठीक है। वो रिकमेंड करेगा कि कैसे हम बैटरी सेफ्टी को इंश्योर कर सकते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को तो हमें राइज करना है ही। इसके अलावा सऊदी अरब फिर से देखो इंडिया के लिए number two crude oil supplier बन गया है रशिया को रिप्लेस करके। देखो इराक तो नंबर वन पहले से था, फिर बीच में जो है वो रशिया आ गया था जब यूक्रेन ने यूक्रेन पे रशिया ने अटैक कर दिया था। फिर हमने रशिया से कंसेशनल जो कि तेल खरीदना शुरू कर ही दिया था। फिर अब सऊदी अरब है वो वापस से नंबर टू पे आ गया है, ठीक है। और वैसे देखा जाए तो हम जो क्रूड ऑयल इंपोर्ट करते हैं उसमें organisation of the petroleum exporting countries, OPEC जो कंट्रीज़ है ना, उनसे हम जो इंपोर्ट करते हैं उसका परसेंट अगर आप देखो तो मैं जूम करके दिखा देता हूँ इसको थोड़ा। ये देखो आप यहाँ पे हम जितना तेल इंपोर्ट करते हैं उसका ओपेक कंट्रीज से आता है fifty nine point eight percent, जो कि पिछले सोलह सालों में लोएस्ट लेवल पे चल रहा है। उसमें कारण क्या है, क्योंकि ओपेक कंट्रीज़ में जो अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं उनसे हम तेल कम मंगाने लग गए हैं। दूसरा अगर देखें तो रशिया नंबर टू हो गया था, अब नंबर थ्री वापस चला गया है। और वैसे अगर देखा जाए ना तो रशिया के एक्सपोर्ट की अगर बात करें तो रशिया सबसे ज़्यादा क्रूड ऑयल एक्सपोर्ट अभी करंटली किसको कर रहा है, चाइना को। नंबर टू पे किसको कर रहा है, इंडिया को। वैसे तो वो करता किसको था, वेस्टर्न कंट्रीज़ को, पर वेस्टर्न कंट्रीज़ ने क्या कर दिया, सैंक्शंस लगा दिए। इस वजह से ये number one, number two China India बन गए हैं जब से यूक्रेन क्राइसिस स्टार्ट हुआ है, ठीक है। एक सेकेंड रुको, बस इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you very much.